2.2 कैसे करें अमल और शारक की पहचान आप जानते हैं कि अमल की उपस्थिती में नीला लिटमस लाल तथा शार की उपस्थिती में लाल लिटमस नीला हो जाता है इसी तरह किसी विलियन की प्रकृती की जाच करने के लिए कुछ पदार्थों का उप्योग किया जाता है जिन्हें हम सूचक कहते हैं ये सूचक अपने रंग एवं अन्य गुणों में परिवर्तन के द्वारा हमें अमल एवं शार को पहचानने में सहायता करते हैं गुड़हल लाल पत्ता गोभी के रस एवं हल्दी आदी का उप्योग भी अमल शार सूचक के रूप में किया जा सकता है ये प्राकृतिक सूचक हैं क्या आप ऐसे ही कुछ और सूचकों को खोच सकते हैं जो अमल एवं शार को पहचानने में हमारी मदद कर सके इन प्राकृतिक सूचकों के अलावा कुछ रासायनिक सूचक भी होते हैं जैसे मेथिल रेड, मेथिल ओरेंज, फिनल्फ्थेलिन, इत्यादी आईए इन्हें समझने के लिए एक क्रिया कलाप करें क्या आप जानते हैं लिटमस विलियन रंजकों का मिश्रण होता है जो लाइकेन से प्राप्त किया जाता है यह एक प्राकृतिक सूचक के रूप में प्रयुक्त होता है उदासीन विलियन में इसका रंग बैगनी होता है